हम आपको आगे आना पड़ेगा तो चलिए शुरू करते हैं तो आज मैं आ चुका हूं श्री अमना जी की यातरा पर और हाँ दोस्तों इस वीडियो में कुछ ऐसे दिर्शी भी होंगे जिनको देख के आपका मन विचलित हो सकता इसलिके कमजोर दिल वाले इस वीडियो को य यहां उपर सबसे अच्छी जगा कौन जी और यहां ऐसी आप कौन सी गलती ना करें जिससे आपकी चान जा सकती है तो चलो फिर शुरू करते हैं यातरा तो दोस्तों घबराने और डरने की बात बिलकुल नहीं और मैं यहां आपको दिखाऊंगा फाइफ का नहीं सेवन स् चलिए शुरू करते हैं तो हमारी यातरा शुरू होती है चंदन वाड़ी की तरफ से उससे पहले में लगा लेता हूं माथे पे तिलक और तिरिक लगाने वाले हैं भाई साब हमारे और इन्हों ने रखा है मुमें पान इसलिए नहीं बोल पारे यह जैश्री राम चलिए करते हैं आगे की तरफ आगे की तरफ उससे पहली खांगर लेते हैं अब पर लंगर आप यहां पर बनारस की तरफ सव आये और बनारस इंपार बन के त्यार हो रहे और भई घूमे लिए। अब देख सकते हूं कि भोले बाबा की भक्त लगातार भोले बाबा की दर्शन के लिए जा रहे और यह पुरा ड़ा हो रहा हैry पान ओस्ते सकते हो तो हमारी यात्रा होने वाली है शुरू और सबसे पहले पढ़ावाता है जिसका नाम है चंदनवाडी और मानताओं के अनुशार देखा जाये तो कहते हैं कि भगवान शिव ने अपना यहां चंद्रमा छोड़ा था और इसके बाद आता है दूसरा पढ़ाव जो की काफी जादा कटिन है और उसका नम है पिस्टू घाटी मानताओं के अनुशार देखा जाये कहते हैं कि जब देवता और राक्षिशों के अंदर अमरत पाने के लिए युद्ध हुआ था तो उन राक्षिशों की ही लाशों से इस परवत का निर्मान हुआ तो अभी काफी जादा थकान हो चुकी और अभी हम खाने वाले मिठाई क्या खाएं यह वाला देखते हैं अभी हमें लंगर से मिला है अगर देखो दोस्तों आप सबको लगता है कि यह यातर इजी है इजी नहीं है ठीक है लाखो लोग जातों रहें पर कुछ लोग अपनी जाने भी गवा रहे हैं ठीक है इसके दस मिनिट बाद मैं देखता हूँ कि वहां से एको लाश आ रही है कहते हैं कि कई लोगों की वहां पर लो अक्सिजन के कारण ही मौत होती है और कुछ लोग की पहाड से गिरने से मौत होती है तो दोस्तों जैसे ही मारे पिस्टू टॉप की चड़ाई खतम होती है और मैं देखता हूँ कि वहां पर एक और भंडार हमारा इंतजार कर रहा होता है और मैं भी यहां पर भंडार में लंगर खाता हूँ और भोले बाबा से दुआ मांगता हूँ कि भोले बाबा सब सुक शांती से अपने घरवापी चाहें और यहां पर अलग-अलग तरह की मिठाईया रखे हूई है और मैं भी अलग-अलग तरह की मिठाई खाका के परिशान हो गया हूँ पेट भर गया है लेकिन मन नहीं भर रहा कि आगे अब क्या खाऊं उसके बाद मैं तखाऊंगा मॉमोस मॉमोस भी सच में बहुत ही ज़्यादा टेस्ट ही थे क्या पताऊं इसका टेस्ट में आज भी नहीं भूल पा रहा तो चलो फिर दोस्तों आप भी में साथ यात्रा करो और मैं आपको यहां की कथा सुनाता हूँ पहल गाओं, चंदनवाडी, शेशनाग जील, गनेश टॉप आखिर इनके पीछे क्या कहानी है तो कहानी की यहां से शुरुवात होती है कर महादेव और महादेव पारवती की जगा पर बैटे होते है पारवती महादेव की गदन की तरफ देखती है और कहती है कि आपने ये नर्मुंड की माला गले में क्यों पहनी है महादेव कहते हैं कि जब भी तुमारा पुनर जीवन होता है तो इस माला के अंदर में एक मुंड जोड लेता हूं और पारवती माता कहते हैं कि ऐसा क्यूं है कि मेरा ही पुनर जीवन होता है और आप अमर हो महादेव कहते हैं कि इसके लिए तुमें एक अमर कथा सुननी होगी फिर बारवती मा जिद करते हैं कि उनको भी इस अमर कथा के बार में बताया जाए तो आप अभी मेरे पीछे देख पा रहे हैं यह है शेशनाग जीर और कहते हैं कि यहाँ पर आज भी शेशनाग जी की परचाई देखनों को मिलती है मानताओं के अनुसार देखा जाए कहते हैं कि भगवान शिव ने यहाँ ही अपने नाग को छोड़ा था और आप देश सकते हों कि सर्दियों में यह पूरी जिल जम जाती है और जो इसको एक सेंटिफिक तोर पे देखा जाए तो सेंटिस भी हरान है कि इस जील में कुछ चमसकारी तत्व पाई जाते हैं जो बाकि जीलों में नहीं पाई जाते हैं और इस जील का जनम कब हुआ सेंटिस आज भी जील का पता नहीं रगा पाएं और आप देख सकते हैं कि यह पूरा यहां का टोटल व्यू कैसे का है अभी हम धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ रहे हैं रास्ता काफी जादा बारीक और टाइट होता जा रहा है अब जैसे जैसे में आगे पड़ता जा रहा है अभी जो हम शेष्णाक की को अभी जो हम शेष्णाक जी की चड़ाई से बबल टॉप की तरह जा रहे हैं और यहां सबसेदा हाइट है और कम अक्षिन लेवल का सामना करना पड़ता है अब हम इस यात्रा के सबसे टफ पैच में हैं जैवाब वाले अधर महादेव काफी मुश्किल हो बेंचड़ाईए हैं है छोटी वाली है फ्रूटी अब भी काफी चलने के बाद कुछ लिक्विड ले लिये जाएं कि प्वाल्टी काफी जादा हाइड्रेट हो रही है ठीक है तो टी हाइड्रेट हो रही है जो ऑक्षिन लेवल कम होता ना इंसान भोलता कुछ है निकलता कुछ हो रहे है होता कुछ हो रहे है अब भी हमारी एक मुसीबत कम नहीं हुई थी कि दूसरी मुसीबत और आ गई और यहां पर हो चुकी है बहुती तेस बारिश शुरू और धीर धीर हम आगे की तरफ बढ़ते जा रहे हैं पर पहाड़ों पे बारिश में कर दा खता ना खो जाता है लेकिन अब हम इस मोड़ पर हैं कि हम ना आगे जा सकते हैं ना पीछे जा सकते हैं ना यह किसी जगह पर रूछ सकते हैं रास्ता लगा थार मुश्किल होता जाना है उपर ते कीचर काफी है प्यार स्लिप बहुत हो रहे है फिसलंदार चड़ाई खतम करने के बाद हम पहुंचते हैं गणेश टॉप कहा चाता है कि महादेव ने यहां पर गणेश भगवान को छोड़ा था और उसके बाद यहां सही आगे बड़े थे अब हम आच चुके हैं पोश, पत्री और यहां पर भगतों को नाश्तिव देखके मेरी सारी ठकावट ही दूर होगी और यहां का लंकर सच मुच में सबसे बेस्ट लंकर मुझे लगा आप देख सकते हो कि यहां पर हर परकार की आपको मिठाइ मिलेगी यहां तक कि आपको साउथ इंडियन फूड भी खाने को मिलेगा तन्दूरी हर चाप मिलेगी, सोयल चाप मिलेगी आप खाखा के परिशान हो जोगे लेकिन दोस्तों यहां पर वराइटी खतम होने का नाम नहीं लेगी और अलग तरह के लड़ू बोल नहीं पारा इतनी सारी वराइटी मेरे आँखों के सामने से आ जा रही और आपको मैं देखाओंगा यहां पर दोस्तों मौमल भी है और इसके साथ क्या बताओं यहां खाखा के हर एक तरह का फरूट भी है हर एक वराइटी की चीज आपको इस दलंगर मिले के दोस्तों आके तो मेरी सारी ठकावर दूर होगे और मैं यहां पर आके बहुत ही जादा खुश महसूस कर रहा था अपने आपको तो दोस्तों यह चीज यहां भी नहीं रुकती और यहां पर अलग अलग तरह के मिलिक शेक, सेंड, वीच, हर तरह की बेकरी प्रोटेक्ट्स यहां पर की मसाज और जितने भी भगत यहां पर आके ठक चुके हैं उनकी यहां पर फ्रीवियम मसाज होती है और यह पांच मिनद तक मसाज मशीन करती है अब जा रहे हैं अंदर के दिखाता है कि अंदर का कैसा का महौल है और अंदर का सिस्टम है तो मैं भी आप मसाज ट्राइग क करती है हमारी मशाज टार सचमुक में बहुत यहाने रलेक्स फील हो रहा है और मजा तो काफिा रहा है अब हम्बारी मसाज होने वाली खतम अब हम वाली यातरा दोबार शुरू कर रहे हैं अब निकलते हैं आगे की तरफ भोले बाबा का नाम लेते चलो हम आगे बढ़ने देखो भाई अब ना यात्रा पर आने के लिए को घोड़े खचर की जुरूरत नहीं ठीक है जिसमें यात्रा करने होते ना वह ऐसे भी कर लेता है देख रहे हमत हमारी बस में घंतर हैं का यहा करता है कि जैब हो ले बाबा जैब होले तो अभी जो ये रास्ता यह रास्ता जाता है पंच तरनी गो जैसे कि मेना को बता है था यहां से जाथा ड्राई है अ आप देश सकते हो कि मेरे होट और पूरी नाppen फट चुि एक तन पूरी रिभास ठीक है और आप दे सकते हैं अब बादल काफी जादा उड़ हैं अब हम पहुंच चुके हैं पंच तरनी कहते हैं कि भगवान शिव ने यहाँ पर अपने पांच तत्वों को छोड़ा था जैसे कि वायू जल पृत्वी अगनी तो मैं पंच तरनी पहुंच तो गया हूँ लेकिन यहाँ पर आगे मुझे बहुत दुख हुआ कि जिस पशुपती नात के आप दर्शन करने जा रहे हो आप जिस घोड़े पर चड़के जा रहे हो उन घोड़ों की क्या हालत होती हैं चलो फिर आपको मैं दिखाता हूँ कि आपकी यात्रा ये घोड़े करते हैं और इनकी हालत क्या हो रही है इस पे किर्पया गौर कीजिए और ये बाद सरकार तक जरूर पहुंचाएगे तो दोस्तों कड़ी मेहनत करने के बाद बाबा के दर्शनों के लिए हम बहुत ही जादा करीब आ गए आप देख सकते हो कि यहाँ पर कितने जादा घोड़े हैं और बरफ की चादर अभी वी वैसे की वैसे ही है अब हम धीरे धीरे जाएंगे बाबा के दर्शनों के लिए आगे किदर और आपको मैं गुपा के बाहर से ही दर्शन करवा रहा हूँ आप भी दर्शन कर लीजिए तो चलो फिर दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि बाबा बर्फानी जी की गुफा की खोज कैसे हुई पुरानों के हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पर रिशी आये से जिनका नाम था रिशी प्रिगोग उनेन ने ही बाबा बर्फानी जी की गुफा की खोज करी थी और आएं दूसरी कहानी के तरब एक बूटा मलिक नामक मुस्लिम चरवाहा था उसने बाबा जी की गुफा की खोज गए थी वो कैसे मैं बताता हूं आपको कहते हैं कि यहां पर बकरी चलाने आया था और वहां पर उसको एक रिशी दिखे लेकर जाते ही तुम्हारे सारी समस्य हैं खतम हो जाएं और बूटा मलिक ले गया उस आयूरा बूटा मलिक ले गया उस घुल्फा के देखता है कि वहां पर वर्फ मिमा शिवलिंग मने होई तब उस बूटा मलिक पूरी दुनिया को अपने साथ हुए चमतकार के बारें बताया और आप यहां देख सकते हो कि पूरा लोग कितने बड़े से बड़े काफिला के काफिला आ रहा है बाबा जी के दर्शनों के लिए और वहां पर है बाबा जी की गुफा और यह दोस्तों यही इस गुफा की कहानी है तो दोस्तों ये थी कहानी बाबा बरफानी जी की और आपने भी मेरे साथ बाबा बरफानी जी के दर्शन करे और आपको ये वीडियो कैसे लगी कमेंट में ज़रूर बताईएगा तब तब कलिए हर हर महादेव, जै बाबा बरफानी